अब रिसेंटली इंडिया औस्टले से हार लगातार तीसरी वर्वर्ड कब हार गया है और जब भी इंडिया कोई बहुत ही बड़ा टोर्नमेंट हारती है ना तो अक्सर कई सारे लोगों को आपने कहते हुए देखा होगा कि भाई अब क्रिकेट में कुछ नहीं बचाए अब से हम फुटबॉल देखेंगे इंडियान फुटबॉल टीम को सपोर्ट करेंगे पर बो दिन भाई कभी भी नहीं आता है आप खुदी बताओ मेरे को मनबीर सिंग गुरुपरित सिंग तो इन सारे लोगों को आप कितना ही जानते हो टीम में से रंडोम ली पांच नाम पू सकता है कि मुझे बहुत सारे गालिया पड़ जाए तो ध्यान से सुनना सारे रीजन्स को और एक बात जो सब मैं बोलूंगा उसको भाई एक बारना सांथ दिमाग में सोच के देखना अब चलो यार दोस्तों बिना किसी टाइम का वाई आज के वीडियो को स्टार्ट कर ले इंडिया को भी बैन कर दिया था अब इसके पीछे भी बही सेम रिजन था AIF that is All India Football Federation तो उनके अंदर बहुत सारे लोग इंटर फ्यार कर रहे थे जो टारेटली गवर्मेंट से जुड़े वे थे और उनके भाँ पर ऐसा स्ट्रीट रूल्स रखा जाता है कि स्पोर्स को न सिर्व के सिर्फ प्राइबेट और्कापा जाये जो गवर्मेंट चाहेगी प्राइबेट लोग चलेंगे तो इक्वालिटी रहेगा जबकि और धारेटली गवर्मेंट लोग इसको चला रहे थे लेकिन BC से अब इतना ज़्यादा पावरफल बन चुगा है कि उनको यार उतना कुछ फरक नहीं पड़ता और ICC भी ना उतना कुछ street rules नहीं रखती है तो उससे कुछ ज़्यादा फरक नहीं पड़ता है अब politics करके government अपने बाइस किसी को भी टीम में लाएंगे क्यों अब देखो sports में बहुत सारे other benefits भी होता है एक बार आपने किसी भी एक sport के अंदर इंडिया को represent कर लिया तो आपको आसने से government job मिल जाती है sports quota यूज करके आपको banks, army, कई सारे जगाप पर आराम से job मिल जाती है तो बहुत सारे other benefits भी होता है ये बाम पर तो होता क्या है कि कई बार एक अमीर आदमी काफी पैसे के लागे अपने बेटे को किसी भी टीम के अंदर आड़ करवा देता है भले ही उसका बेटा उस चीज का लायक भी ना हो बट उसे benefits तो मिली जाता है पर इससे क्या होता है कि टीम कहीं का होके नहीं रहता है आप खुदी सोच के देखो अगर 11 में से 10 ऐसे players टीम के अंदर है जिने ढंक से ना खेलना आता है ना ही वो लायक थे सही में सिर्फ पैसा के लाके टीम के अंदर बो लोग आए हुए बोट टीम यार आप खुदी सोच के देखो कि इंटरनेशनली वो टीम कैसा ही पफम करेगा अब बले ही हम ऐसा भी नहीं के सकते कि AIF में ऐसा ही सब कुछ होता है हाई जान से कैसा नहीं होता होगा बाकी पर हम ऐसा जरूर कैसकते कि AIF膽 BCCI के तरह फुटबोल को इतना कुछ प्रामबोर्ट नहीं करती है अब यार ये भी कही नशा ना कही एक रीजन है फुटबोल को इतना अटेंशन नहीं मिलने का अब देखो पालीटिक सिर्फ एक रीजन जरूर हो सकता है देकिन यार हम सब कुछ के लिए गवर्नमेंट को भी दोसी नहीं ढहरा सकते हैं क्योंकि जैसा गवर्नमेंट बाला आदमी जरूर है बट स्टिल बीसी से दिन बादिन पावर फुली होते जा रहा है और इंडियान टीम के अंदर जो प्लेयर से बहुत सारे के सारे जेनुएन प्लेयर से अच्छे प्लेयर से अपने इंडियान टीम को हारते भी जरूर देखा होगा पर आप यार इंडियान टीम के जो स्ट्रेंथ है उसके उपर सवाल नहीं उठा सकते है आपको भी पता है कि इंडियान टीम एक स्ट्रोंग टीम है और सारे के सारे जो प्लेयर्स है बहुत जेनुइन प्लेयर्स है अब यहर चलो मान के चले अगर ऐसी सची बात है पैसा के लिए के टीम के अंदर कोई भी नहीं आया है इंडियान फुटबॉल टीम में तो फिर क्य बिकोज क्रिकेट में जो प्लेयर्स है ना वो दीरे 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 करके अच्छे खेले 1983 से पहले इंडिया जो टीम में वो काफी वीक हुआ करता था जहां पहले वेस्ट इंडिस ऑस्ट्रिया तो एही सबना भाई डोमिनेट कर रहे थे बही कपिल दे बात हैं 1983 में वाल्ड कप जीदा थे और उसके बाद बेसे भी इंडिया को काफी ज़दा अटेंशन मिलना सुरू हो जाता है फिर बाद में सचीन आते हैं वाल्ड क्लस बोलर्स को बस सारा दुनिया के सामने उन्हें डोमिनेट करते हैं और इंडिया को प्राउड फिल कराने का कोई भी मौकाबन नहीं चोड़ते हैं तभी तो भाई सचीन को गौड अप क्रिकेट भी कहा जाता है इंसोड क्रिकेट में इंडिया अच्छा कहला और वन अप दे स्ट्रॉंग टीम बना तब ही जाके लोग इसको सपोर्ट करा बाहर देशों के जो मसूर क्रिकेटर है तो वो यार सचीन, कोहली, MS दोनी तो इन सब के बारे में हमेशा तारीब करते रहते हैं जबकि फुटबल में इसा नहीं होता है इंडिया टीम के बारे में कोई क्यार ही नहीं करता बाहर देश जैसे की अर्जेंटिना, पोर्टुगाल, ब्राजिल तो इन सब के प्लेयर्स को अगर आप सुनील चेतरी, मनबीर सिंग इन सब के बारे में पुछोगे तो उनको तो भाई हाई चांसे की पता भी नहीं होगा अब ऐसा इसलिए है क्योंकि इंडिया अच्छा पफम करती ही नहीं है फुटबॉल के अंदर और एक बात भी आप खुद सोच के देखो और अपने आप से ये सवाल पुछो कि अगर इंडिया क्रिकेट में इतना स्ट्रॉंग टीम नहीं होता और इंडिया टीम को भी जिंबावे आयरलेंड के तो वर्ल्ल कप के लिए क्वालिपार खेलना पड़ता और कभी-कभी तो इंडिया सिलेट तेक नहीं हो पाती वर्ल कप के लिए और अगर भी वर्ल कप में आभी जाती है तो कन्फरम जाके लीग मैचेस में ही बाहर आ जाती और टॉप टेन बैट्समैन, बोलर, फिल्डर, किसी में भी कोई भी इंडिया नहीं होता उनके फ्यांस बनने में मजबूर हो जाते हैं और उनको फ्यूचर में भी सपोर्ट करी लेते हैं जबकि फुटबॉल का जो टीम है वो यह आज तक वर्ल कप के लिए कभी क्वालिपाय तक नहीं हुआ है हाँ एक बार हुआ था बहुत टाइम पहले पर ड्यू टू सम अधर इसूस टीम जाही नहीं पाया ब्राजिल अब जाना तो चाहिए था पर नहीं जा पाय बोलग बात है अभी जाना चाहते तो है पर क्वालिपाय करना ही बहुत ही जदा मुस्किल हो जगा है और जितना अभी जैसा वो खेला है टीम तो उसको देखर के लग रहा है कि अगले 10 साल के लिए तो भाई क्वालिपाय करना बहुत ही जदा मुस्किल है और आप ये भी सोच के देखो कि जरा क्रिकेट में भाई 10 टीम होते हैं सिर्फ की सिर्फ 10 टीम होते हैं और बहां पर भी इंडिया हमेसा क्वालिपाय रहता है और भाई फुटबल में दुख्यार 30 प्लस कंट्रीज फुटबल वाल्ड कप कहलते हैं और अभी तो 48 हो जुगे है उसके बाबजुद भी इंडिया क्वालिपाय तक करने ही पा रही है और एगर ऐसा ही पफ़मांस रहा तो आप खुदी सोचके देखो क्यों कोई भाई क् अब भी और चाथ नहीं है और एसा नहीं है कि इंडिया के अंदर लोग यार फुटबल को सपॉट करना चाहता नहीं है लोग भाई रोणाल्डो मेसी के भाई फ्यान बने पड़े हैं पर भाई लोग यार सुनिल चेतरी मनबीर सिंग उनके बारे में पता भी लगाने की कोशिस नहीं करते अब ऐसा इसलिए होता है क्योंकि यार बो लोग अच्छा परफॉर्म करी नहीं पाते और जो भी लोग अच्छा परफॉर्म करते उनको आप जानते होंगे जैसे कि मैंने सुनिल चेतरी की बात करा तो इंडी विज्वाली टीम भले कराब खेली ओ पर इंडी बिज्वाली सुनिल चेतरी भाई वाल्ड के टॉप फाइप हाइस्ट गोल स्कुरोर में आते आपको पता यह बात और भाई बहुत लोगों को पता हो अब इसका सिर्फ एक रिजन भाई वाना कि सुनिल अच्छा कहलते हैं तभी उनको बार बार भाई सपोर्ट करते हैं लोग और लोग भी चाते हैं कि सुनिल और अच्छा कहले क्योंगी वो फेले से अच्छा कहलते हैं ठीक है और एक बार के लिए इमाजन करके यह देखो क कल को सपोज इंडिया फीफा वाल्ड कप के लिए क्वालिपे कर जाती है और अलेडी भाई कापी लोग सपोर्ट दिखाना शुरू कर देंगे यह बात आप लिख के लेलो अभी से और एक बात को भी इमाजिन करो जिस फीफा वाल्ड कप को रोनाल्डो तक नहीं जीत पाया और सपोस् मान के चलो कि इंडिया उस फीफा वाल्ड कप को लिप्ट कर देता है जीत जाता है तो अब सोचो भाई कितने सारे लोग आके सपोर्ट दिखाएंगे I am sure कि इसका जो और बहुत ही सारे नंबर्स में उनको सपोर्ट भी मिलेगा तो कहीं न कहीं ये भी एक रीजन हो सकता है कड़ भी जरूर है पर रियालिटी है भाई आपको ये बात भाई भाई जानना ही पड़ेगा और आपको समझ में आ चुका होगा कि क्यों इंडिया में फुटबॉल को इतना जदा सपोर्ट नहीं किया जाता है और यार कुछ बाते कड़ भी जरूर लगी होगे जिसके लिए रियली रियली सॉरी बाकि अगर मैंने कुछ भी गलत बोला हुआ तो उसके लिए भी आप मुझे कॉमेंट में करक्ट भी कर सकते हो और कापी सारे परस्टनल ओपिन बाइ